Hello dear students, welcome in ASC starter. आज मैं आपको worksheet नंबर 76 करवा रहा हूँ। ये samajik vigyan की class 9 की 31 जनवरी की है और जो आपकी पॉलिटिकल की बुक है चुनावी राजनीति, उसमें आज का टॉपिक रहेगा कि भारत में चुनावों को क्या लोकतांत्रिक बनाता है। देखिए, लोकतांत्रिक तभी वो हो सकता है जब जनता द्वारा जनता की चुनी उसका जनता पर शासन करे, वहाँ पे निष्पक्ष चुनाव हो, चुनाव आयोग जो होता है वो स्वतंत्र हो, अपने निर्णय खुद ले सके। बाकी हम पढ़ लेते हैं इन तीनों पॉइंट्स को, एक, दो और ये तीसरा पॉइंट, ठीक है। उसके बाद हम ये एक और टॉपिक पढ़ेंगे, फिर इन चार क्वेश्चन के answer करेंगे, ठीक है। तो फटाफट पढ़ लेते हैं कि भारत में चुनावों को क्या लोकतांत्रिक बनाता है। पहला है स्वतंत्र चुनाव आयोग। देखिए, हमारे देश में चुनाव एक स्वतंत्र और बहुत शक्तिशाली चुनाव आयोग द्वारा कराए जाते हैं। हमारे देश में जो चुनाव कराए जाते हैं वो चुनाव आयोग करता है, ठीक है। उसे उसी तरह की स्वतंत्रता प्राप्त है जो न्यायपालिका को प्राप्त है। मतलब जो हमारे देश में जो इलेक्शन कमीशन है ना, उसको वही राइट मिले हुए हैं जो हमारे देश में कोर्ट को मिले हुए हैं। ये कह रहा है मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। मतलब भारत के जो राष्ट्रपति है ना, वो ही चुनाव आयुक्त को जो है वो क्या करते हैं, नियुक्त करते हैं। मतलब वहाँ पर उनको सिलेक्शन करते हैं उनका। चुनाव की घोषणा से लेकर परिणामों की घोषणा तक चुनाव के संचालन और नियंत्रण के हर पहलू पर चुनाव आयोग का निर्णय ले, लेता है। मतलब सारे के सारे जो निर्णय है ना, चाहे वो चुनाव करवाना हो, चुनाव की घोषणा करना हो, रिजल्ट करना हो, सारे के सारे निर्णय चुनाव आयोग ही लेता है। यह आचार संहिता को लागू करता है और इसका उल्लंघन करने वाले किसी भी उम्मीदवार या पार्टी को दंडित करता है। पिछली वीडियो में मैंने आपको आचार संहिता के बारे में बता दिया था। दूसरा पॉइंट है लोकप्रिय भागीदारी। चुनाव में लोगों की भागीदारी को आमतौर पर मतदान के आंकड़ों से मापा जाता है। मतलब लोगों ने कितना भाग लिया, ये परसेंटेज पता लगा लेंगे कि कितने लोगों ने वोट डाला, ठीक है। मतदान उन मतदाताओं के प्रतिशत को दर्शाता है, लिखा ना, ये देखिए मतदान किसे कहेंगे, मतदान उन मतदाताओं के प्रतिशत को दर्शाता है जिन्होंने वास्तव में अपना वोट डाला। भारत में मतदान या तो स्थिर रहा है या वास्तव में बढ़ गया है। मतलब हमारे देश में या तो जितने लोग वोट डालते हैं उतने ही है, या थोड़ा बहुत वोट जो है परसेंटेज बढ़ गया। भारत में गरीब, अनपढ़ और वंचित लोग अमीर और विशेषाधिकार प्राप्त वर्गों की तुलना में बड़े अनुपात में मतदान करते हैं। यह पश्चिमी लोकतंत्रों के विपरीत है। देखो ये कह रहा है कि भारत में जो गरीब लोग हैं, अनपढ़ लोग हैं, वंचित लोग हैं ना, वो ज़्यादा वोट डालते हैं हमारे देश में अमीर लोगों के मुकाबले। मतलब हमारे देश में गरीब लोग जो हैं वो ज़्यादा जागरूक हैं, जबकि पश्चिम देशों के अंदर जो पढ़े लिखे लोग हैं ना, वो ज़्यादा वोट डाल रहे हैं।
ठीक है, और जो अमीर लोग हैं वो ज़्यादा डाल रहे हैं पश्चिम देशों में। भारत में आम लोग चुनावों को बहुत महत्व देते हैं। भारत में आम लोग चुनावों को बहुत महत्व देते हैं, जो आम नागरिक, क्योंकि उसकी समस्या इतनी सारी है तो वो अपनी समस्या को सुलझाने के भरोसे से वोट डालता है कि हमारे लिए कुछ अच्छा होगा। उन्हें लगता है कि चुनावों के माध्यम से वे राजनीतिक दलों पर अपने अनुकूल नीतियों और कार्यक्रमों को अपनाने का दबाव बना सकते हैं। चुनावी गतिविधियों में मतदाताओं की दिलचस्पी पिछले कुछ वर्षों में बढ़ रही है और कुछ सालों से लोग जो है वोट डालने के लिए उत्सुक हो रहे हैं, ठीक है। अब लास्ट पॉइंट है इसमें कि चुनाव परिणाम की स्वीकृति, ये भी किसका काम है? चुनाव आयोग करता है, ये लोकतांत्रिक बनाता है। देखिए कैसे कैसे लोकतांत्रिक बनता है। भारत के चुनावों के परिणाम खुद के लिए बोलते हैं। सत्तारूढ़ दल नियमित रूप से भारत में राष्ट्रीय और राज्य दोनों स्तर पर चुनाव कर हारते हैं। भारत में लगभग आधे मौजूदा सांसद या विधायक चुनाव हार जाते हैं, ठीक है। और बहुत कम विवादित चुनावों को छोड़कर चुनावी परिणामों को आमतौर पर पराजित पार्टी द्वारा जनता के फैसले के रूप में स्वीकार किया जाता है। मतलब हमारे देश में जो चुनाव हार जाते हैं ना, वो स्वीकार भी करते हैं, और यही हमारे देश की लोकतंत्र की ताकत है। ये नहीं कि बगावत कर दे, हर जगह आगजनी कर दे, ऐसा नहीं होता। उन्हें पता है कि कोई बात नहीं, जनता ने हमें इस बार हम पे विश्वास नहीं किया या हमारे अंदर कमी रह गई, तो अगले साल, अगले पाँच साल बाद फिर हम अच्छा प्रदर्शन करने की कोशिश करेंगे और जनता का विश्वास जीतने की कोशिश करेंगे। अब आगे देखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव की चुनौतियाँ क्या होती हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन है कि अगर हमें चुनाव बहुत अच्छे ढंग से कराना है तो कौन-कौन सी चुनौतियाँ हैं जो चुनाव आयोग को झेलनी पड़ती हैं। तो देखिए, एक तो होता है चुनाव में अत्यधिक धन का प्रयोग। बहुत बड़े-बड़े जो बाहुबली होते हैं, नेता होते हैं, वो इतना पैसा खर्च करते हैं, लोगों को अपनी बातों में लाने की कोशिश करते हैं। तो ये बहुत बड़ी चुनौती है कि ज़्यादा ज़्यादा पैसे के उनके प्रयोग को कैसे रोका जाए, ठीक है। क्योंकि आपने पढ़ा था ना कि चुनाव आयोग लिमिट कर देता है कि इससे ज़्यादा पैसा खर्च नहीं करना, फिर भी कई लोग कहीं ना कहीं तरीके से कर ही देते हैं, उससे कैसे रोका जाए। दूसरा, आपराधिक पृष्ठभूमि वाले उम्मीदवार चुनाव लड़ते हैं, और हमारे देश में देखो गुंडे जो होते हैं वो चुनाव लड़ते हैं और जीत भी जाते हैं कई बार, और इसको कैसे रोका जाए, ठीक है, उनको तो ये बड़ी दिक्कत है। और ढंग के विकल्प की कमी, देखो चार एक इलाके में चार जने खड़े हुए और आपको लग रहा है कोई भी ठीक नहीं है, तो अब इसकी इस समस्या से कैसे छुटकारा मिले, ये भी दिक्कत है। और जो बिल्कुल बढ़िया वो खड़ा होना नहीं चाहता, या तो उसके पास धन की कमी है या इस प्रकार का एनवायरनमेंट ही नहीं, उसे डर लग रहा है, है ना, तो ये बड़ी दिक्कत है। और टिकट बांटने के लिए संबंध वरीयता, और जो बड़ी बड़ी पार्टियाँ बन जाती है वो उनको टिकट देती है जो या तो उनके आगे पीछे घूमते हैं या उनके जो रिश्तेदार होते हैं उनको दे देते हैं टिकटें। और बड़ी पार्टियों की तुलना में छोटे दलों और निर्दलीय उम्मीदवारों को कई समस्याओं का सामना करना पड़ता है। और जो छोटे छोटे दल होते हैं ना, उनको तो बहुत दिक्कत झेलनी पड़ती है, क्योंकि उनके पास इतने रिसोर्स नहीं होते, इतने साधन नहीं होते कि वो अपनी आवाज़ जनता तक पहुंचा सके। और लोग भी सोचते हैं कि इनकी कोई पार्टी नहीं है, छोटी पार्टी है तो ये क्या विकास कर पाएंगे, ठीक है। तो ये बड़ी दिक्कत होती है जो चुनाव आयोग के सामने आती रहती है, ठीक है, और स्वतंत्र निष्पक्ष चुनाव में दिक्कत पैदा कर देती है। अभी चार क्वेश्चन है, इसके आंसर देख लो फटाफट। देखिए पहला क्वेश्चन है कि चुनाव आयोग की क्या भूमिका है। तो आप ये लिख सकते हैं कि चुनाव आयोग भारत में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, ठीक है। यह एक स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव कराने के लिए उत्तरदायी भी है। चुनाव आयोग की भूमिका को हम निम्नलिखित बिंदुओं से समझ सकते हैं। पहला, हमारे देश में चुनाव एक स्वतंत्र और बहुत शक्तिशाली चुनाव आयोग द्वारा कराए जाते हैं, ठीक है, बहुत ही शक्तिशाली चुनाव आयोग द्वारा कराए जाते हैं। और भारतीय चुनाव आयोग स्वतंत्र और बिना दबाव के अपने सभी कार्यों को करता है, ठीक है। भारतीय चुनाव आयोग को भी उतनी ही स्वतंत्रता प्राप्त है जितनी कि भारतीय न्यायपालिका को प्राप्त है। चुनावों की घोषणा और उनके परिणामों की घोषणा तक चुनाव के संचालन और नियंत्रण के हर पहलू पर चुनाव आयोग नियंत्रण या निर्णय लेता है, ठीक है। देखो तीन चार पॉइंट आप लिख लेना, बहुत है इतने, ठीक है, और बाकी सारे लिखना चाहे आप सारे लिख सकते हैं। मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है और भारतीय चुनाव आयोग आचार संहिता भी लागू करता है और इसका उल्लंघन करने वाले किसी भी उम्मीदवार या पार्टी को दंडित भी करता है। फिर नेक्स्ट है, आप क्यों सोचते हैं कि लोगों को चुनाव प्रक्रिया में सक्रिय भाग लेना चाहिए? मतलब आप सोचते हैं कि भाई लोगों को वोट डालना चाहिए, सोचते हैं? अगर सोचते हैं तो क्यों सोचते हैं? तो आप ये सुनिए, चुनाव प्रक्रिया में लोगों को सदैव सक्रिय भूमिका निभानी चाहिए। इस सक्रिय भूमिका के कारण सही और योग्य उम्मीदवारों का चयन हो पाता है, है ना। और लोगों को राजनीतिक मुद्दों के बारे में जानकारी रहती है। जनता जब चुनाव में सक्रिय भूमिका निभाती है तो राजनीतिक दलों और उम्मीदवारों पर भी दबाव होता है और उन्हें जनता के समक्ष अपनी जवाबदेही सुनिश्चित करनी होती है। जनता जब सक्रिय भूमिका निभाती है तो निर्वाचन में सही सरकार का चयन हो पाता है और, और जनमत का भी निर्माण हो पाता है, इसीलिए जरूरी है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव की क्या चुनौतियां हैं। मतलब अगर हम चाहते हैं कि स्वतंत्र चुनाव हो बिना किसी भेदभाव के, निष्पक्ष मतलब बिना किसी भेदभाव के हो, तो इसके लिए क्या क्या चुनौतियां झेलनी पड़ती हैं। जो भी हमने देखा था ना एक ब्रैकेट था, तो आप वैसे भी बना सकते हैं, नहीं तो आप ये लिख लें। स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव कराना एक बहुत बड़ी चुनौती है। इन चुनौतियों को हम निम्नलिखित बिंदुओं के माध्यम से समझ सकते हैं। पहला, चुनाव में होने वाले अत्यधिक धन के प्रयोग के कारण चुनाव संचालन उचित रूप में हो पाना कठिन हो जाता है। स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव कराने के लिए अत्यधिक धन के प्रयोग को रोकना एक बहुत बड़ी चुनौती है।
और स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव कराने में एक बड़ी चुनौती यह भी है कि चुनाव के माध्यम से आपराधिक पृष्ठभूमि के उम्मीदवार भी चुनाव लड़ सकते हैं और चुनाव जीत भी सकते हैं, इसलिए इन्हें किसी प्रकार रोका जाए यह भी एक बड़ी चुनौती है। कैसे रोकें इनको, ये बड़ी चुनौती है। कोई से दो या तीन कर लेना, ठीक है। स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव कराने में एक चुनौती यह भी सामने आती है कि चुनाव के दौरान लोगों को उचित विकल्प नहीं मिल पाता है, जिसके कारण लोग मतदान करने में अरुचि दिखाते हैं। पाँच नंबर का आ जाता है तो उसके हिसाब से भी आप कर सकते हैं, ठीक है। स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव में एक चुनौती यह भी है कि जब राजनीतिक दलों द्वारा टिकट दी जाती है तो उन तो इसमें संबंधों को वरीयता दी जाती है, है ना, जो रिश्तेदार होते हैं उनको ज़्यादा वैल्यू दी जाती है, जो कि एक बहुत बड़ी चुनौती है। इसके माध्यम से केवल सगे संबंधी चुनाव लड़ते हैं और जीत पाते हैं। और स्वतंत्र निष्पक्ष चुनाव के लिए एक चुनौती यह भी है कि बड़े बड़े राजनीतिक दल छोटे दलों और निर्दलीय उम्मीदवारों को प्रभावित करने की कोशिश करते हैं। छोटे राजनीतिक दल और निर्दलीय उम्मीदवार इन बड़े राजनीतिक दलों से प्रभावित हो जाते हैं, जो कि एक बड़ी चुनौती है, ठीक है। अब उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपने चुनाव में भ्रष्टाचार संबंधित समाचारों के बारे में सुना होगा, जैसे मतदाता सूची में झूठे नाम शामिल करना, सुना है ना आपने। शासक दल मतलब जो पार्टी सत्ता में है द्वारा सरकारी सुविधाओं और अधिकारियों का दुरुपयोग करना, धन का अत्यधिक उपयोग और मतदाताओं को डराना और मतदान के दिन धांधली करना, मतलब वोट किसी और को डले, ठीक है, जीत कोई और गया, ठीक है, और उन्हें ठीक करने के कुछ तरीके का सुझाव दिया। आप बताइए क्या सुझाव देंगे आप? तो मतदाता सूची में झूठे नाम शामिल करना, शासक दल द्वारा सरकारी सुविधाओं और अधिकारियों को दुरुपयोग, धन का अत्यधिक उपयोग और मतदाताओं को डराना और मतदान के दिन धांधली करना, इस प्रकार की समस्याएं चुनाव के दौरान देखने और सुनने को मिलती हैं। इन समस्याओं को हम निम्नलिखित तरीकों से ठीक कर सकते हैं। पहला, चुनाव के दौरान यदि कोई उम्मीदवार या पार्टी चुनाव प्रचार में अत्यधिक धन का उपयोग करे तो उसे उम्मीदवार का नामांकन तत्काल निरस्त कर देना चाहिए, कैंसिल कर देना चाहिए उसकी सीट, ठीक है। कोई से भी दो पॉइंट लिख देना। दूसरा पॉइंट सुनिए, मतदाता सूची में शामिल सभी नामों को जांच पड़ताल के बाद ही वैध करार देना चाहिए, मतलब जांच अच्छे से होनी चाहिए। इसके लिए चुनाव आयोग को कठोर कदम उठाने चाहिए जिससे कि किसी भी प्रकार का कोई फर्जी मतदाता शामिल ना हो पाए, ठीक है। अब ये तीसरा और लास्ट सुन लीजिए, चुनाव के दौरान यदि शासक दल द्वारा सरकारी सुविधाओं या अधिकारियों का उपयोग किया जाए तो चुनाव आयोग को तुरंत ऐसे उम्मीदवारों और राजनीतिक दलों के ऊपर कार्रवाई की जानी चाहिए और उनका नामांकन भी रद्द कर देना चाहिए। तो आज की ये worksheet हो गई, मुझे पूरी उम्मीद है आपके लिए हेल्पफुल होगी। Thank you for watching and listening carefully. Channel को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस जरूर करें। Take care yourself dear students.